आज सुबह स्रीनगर से निकले थे श्रीनगर से अभी 150 किलोमेटर की राइड हो चुकी है और अभी हम पहुचे हैं पटनी टॉप जय हिन इंडियन आर्मी का ट्रक जा रहा है तो अभी हम पटनी टॉप पहुचे हैं और यहाँ से हमें जम्मो होते हुए अमरी सर्फ पहुचना है तो यहां पर हमें टनल लगा है अभी कि अभी टनल में इंट्री करेंगे ओवर्टेकिंग अलाउड नहीं है यहां पर चैनानी टनल सिंगल वे हैं दोनों साइट से आप यहां पे 50 की स्पीड पे आपको चलना है मैक्सिमां 50, 50 की स्पीड है इसके उपर आप नहीं जा सकते यह टनल प्राइम मिनिस्टर मोधी जी के हसके उठ गाटन हुआ था इस टनल का 2017 में यह टनल के लंबाई है 9 किलो मेटर टनल के अंदर रोशनी कम है इसलिए मैंने मेरे फॉग लैंप चालू कर दिया बड़िया टनल है हम चारो एक साथ चल रहे हैं में लास्ट में हूँ अभी मेरे दोस्त आगे चल रहे हैं हमने 50 के नीचे की स्पीड पकड़कर रखी है अभी अगर आप ले लदा राइड के लिए जब्मू से निकलने वाले हो तो आपको जाते वक्त यह टनल लगेगा और आप स्रीनगर वाय स्रीनगर से रिटन आर आते हैं तो आपको यह टनल नीचे उतरते वक्त आपको लगेगा अब भारत में कहीं भी टनल में राइड करते हैं तो आपको दौ तिन रूल्स फता होने चाहिए जैसे कि आपको राइड करते वक्त टनल में ओवर स्पीडिंग नहीं करनी है किसी को ओवर्टेक नहीं करना है और टनल में रुखना नहीं है यह तीन रूल इंपॉर्टेंट है क्योंकि टर्नल में कभी-कभी कभी सुबह के वक्त कोरा हो सकता है, और टैंपरेजर भी कम होता है, टर्नल के अंदर थंड जादा हो सकती है, इसलिए आप देख सकते हैं कि यहां पे पीले लाइट्स लगे हुए हैं, जादा करके, जो कोरा कट करते हैं तो यह रूल सब याद रखिए जैसे जैसे आप टनल के अंदर पहुचते हैं 2-3 km क्रॉस करते हैं वैसे वैसे वहाँ पे टेंपरेचर कम होने के कारण वहाँ पे आपको सास लेने की तकलिफ हो सकती है तो आप रुकिएगा नहीं कहीं भी आप अपने स्पीड से चलते रही है अगर आपको सास लेने में तकलिफ होती रहेगी तो आप आपकी हेलमेट की विंड्शिल्ड उपन कर देना इससे आपको थोड़ा रिलिफ मिल सकता है जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरे बाइक की दोनों तरफ एक सफिद पट्टी चल रही है वो पट्टी ड नहीं है इसका मतलब यह है कि आप यहाँ पर ओवर्टेकिंग नहीं कर सकते कुछ भी हो जाए आपको एक के पीछे एक ही चलना है और टेकिंग रिस्की हो सकता है आपके लिए जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक बंदा मेरे सामने दाये में चल रहा है और एक बंदा मेरे सामने बाये में चल रहा है तो आपको भी इसी तरह चलना है अगर आप बड़े गुरूप में हो तो क्योंकि आप किसी से पीछे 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 चलोगे और किसी ने ब्रेक सेडनली दबा दिया पंदेरे में तो आपका एक्सिडेंट हो सकता है तो आपको इसी तरह चलना है यह सेफेस्ट तरीका है राइड करने का टनल में तो इसी तरह हम अभी टनल की राइड खतम करेंगे अभी जम्मो की तरफ हम निकल रहे हैं बाहर तो मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह की इंफोर्मेशनल और राइड रिलेटेड वीडियो के लिए आप मेरे साथ बने रहे सकते हैं तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में तब तक राइड हार्ड राइड सेफ और स्टे कनेक्टेड बाई